नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं हूं पुनीत मिश्रा। एक कहावत आपने सुनी होगी कि सियासत का ऊंट कब किस करवट बैठ जाए किसी को पता ही नहीं होता। और इन दिनों मध्य प्रदेश से लेकर दिल्ली तक सियासी गलियारों में बस एक ही सवाल इसे लेकर बना हुआ है कि क्या करेंगे कमलनाथ। धुआं यूं ही नहीं उठता, कहीं ना कहीं आग भी लगी होगी।
के प्रति कार्यकर्ताओं का विश्वास खत्म हो गया, इसलिए भारतीय जनता पार्टी में लोग आ रहे हैं और मोदी जी के प्रति लोगों का विश्वास है। यदि कहीं धुआं निकल रहा है तो समझ लीजिए कुछ न कुछ तो आग होगी ही नीचे।
कमलनाथ और nakul nath की bjp में आने की संभावना हो रही है, कैसे देखते हैं सर इसे?
मेरे पार्टी अध्यक्ष ने कहा है सबका स्वागत है। मेरे पार्टी अध्यक्ष ने कहा है सबका स्वागत है।
bjp का दिल बहुत बड़ा है और जो भी आएंगे अपनी उन भूल चूक को क्षमा करवाने के लिए तो bjp हाथ खोलकर, बाहें खोलकर सबका स्वागत करती है।
तो आखिर क्या है इस बयान के मायने? सियासत के मंझे हुए खिलाड़ी कहलाने वाले कमलनाथ कांग्रेस की चार पीढ़ियों के साथी रहे हैं। इंदिरा गांधी के तीसरे बेटे के रूप में पहचाने जाते हैं और इसी बात की दुहाई कांग्रेस के कई बड़े नेता मीडिया में देते नजर भी आए हैं।
मुझे नहीं लगता कि वे पार्टी छोड़ेंगे। दबाव ईडी का, IT का, सीबीआई का जो सब पर है वो उन पर भी है, लेकिन कमलनाथ जी का चरित्र दबाव में आने वाला नहीं रहा है।
नहीं नहीं, मैं यहाँ सिर्फ मैं सिर्फ काशी विश्वनाथ की बात करता हूँ, कमलनाथ की नहीं।
क्या कमलनाथ जी भारतीय जनता पार्टी से बातचीत
नहीं नहीं, मैं यहाँ सिर्फ मैं सिर्फ काशी विश्वनाथ की बात करता हूँ, कमलनाथ की नहीं।
लेकिन बीते एक महीने से जो बातें सियासी फिजा में तैर रही थी उसने सियासी खेमे में खूब हलचल मचाई। लेकिन अब पल पल चीजें बदल रही हैं, नए नए अपडेट आ रहे हैं, कहीं झंडा उतर रहा है और कहीं नया झंडा लग रहा है। ट्विटर पर डीपी बदली जा रही है, स्टेटस बदला जा रहा है और इस सब के केंद्र में है कमलनाथ, जिनके पुत्र समेत bjp में जाने की खबर ऐसी उड़ी कि सनसनी मच गई। अब खबर में कितना दम है, सच क्या है, आगे क्या होगा, ऐसे कई सारे सवालों का जवाब सियासी पंडित भी नहीं खोज पा रहे। उधर ना इनकार ना इकरार वाली सियासत पर कमलनाथ के कदम अब तक बढ़े हैं। लेकिन इस सब के बीच मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सज्जन सिंह वर्मा के कमलनाथ से मुलाकात के पहले और मुलाकात के बाद वाले बयान ने होती हुई हां को ना का जामा पहना दिया है।
हाँ। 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 अच्छा। अभी मेरा इस तरह का किसी से कोई विचार ही नहीं है, ना मैंने किसी से चर्चा की। मैंने कहा मीडिया वाले बोल रहे हैं कि आपने इनकार भी नहीं किया। उनका कहना कि मीडिया वालों को ही बनाया हुआ प्रश्न है और वही जवाब दे। बोले मैंने तो किसी मीडिया को आज तक नहीं कहा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ कहाँ नहीं जा रहा हूँ।
कमलनाथ जी की उपेक्षा चुनाव के टाइम से की जा रही है। कभी किसी ने सोचा नहीं था कि भूपेश बघेल चुनाव हार जाएंगे, कल्पना भी नहीं कर सकते थे, चाहे राहुल जी की बात हो या कांग्रेस पार्टी की हो या पब्लिक की बात हो। तो बात आती है छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की, तो छत्तीसगढ़ हम चुनाव हारे जहां कल्पना नहीं थी, राजस्थान हम लोग चुनाव हारे, लेकिन कमलनाथ जी को ही नकारा क्यों कहा जा रहा है? मध्य प्रदेश भी हारा, उसमें सारा दोष कमलनाथ जी के ऊपर देके कमलनाथ जी को जिस ढंग से पद से हटाया गया और राज्यसभा में सोनिया जी से बात होने के बाद उपेक्षित किया गया, इससे लोगों को ठेस लगी हुई है।
तो फिलहाल ना इनकार ना इकरार और बस है फैसले का इंतजार वाली बातों के बीच जानकारों की समझ की सुई ये भी इशारा कहीं ना कहीं कर रही है कि कहीं ये पावर यानी कि शक्ति के प्रदर्शन का खेल तो नहीं है। कमलनाथ तो सियासत के मंझे हुए खिलाड़ी भी हैं, या फिर सचमुच आग लग ही चुकी है। आइए आज डिबेट की करते हैं शुरुआत और हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं, उनका स्वागत कर लेते हैं, उनका परिचय आपको करा देते हैं। सरमन नंगेले साहब, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, सर बहुत स्वागत आपका। अभिनव बरौलिया जी कांग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अभिनव जी आपका भी बहुत स्वागत। डॉक्टर हितेश वाजपेयी बीजेपी के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, डॉक्टर साहब आपका स्वागत करता हूं। और राकेश गोयल राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, गोयल साहब आपका भी बहुत बहुत स्वागत। और सबसे पहले सवाल तो आज कांग्रेस से ही बन रहा है कि क्या हो रहा है, ये सब क्या चल रहा है, क्यों जा रहे हैं सज्जन सिंह वर्मा जब सब कुछ ठीक ठाक है, दुहाई क्यों दी जा रही है? अभिनव जी।
देखिए, आपको आज स्पष्ट हो गया होगा जब सज्जन सिंह वर्मा जी हमारे वरिष्ठ नेता जी का बयान आया तो मेरा इतना कहना है कि भारत देश जो है एक लोकतांत्रिक देश है और उसमें लोकतांत्रिक देश में जो पत्रकारिता होती है उसको हम चौथा स्तंभ कहते हैं और उसको बरकरार रखना भी पत्रकार लोगों का काम होता है।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके से मैं परसों भी इस बात को बोल रहा था कि ठीक है किसी ने बायो बदला या जो भी किया है उसको हम वहां पे विराम देके आगे बढ़े, लेकिन सनसनी फैलाने का काम जिस तरीके से सारी मीडिया ने पूरे देश में किया उसको आज स्पष्टता से सारा देश देख रहा है कि हो क्या रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
हम किसानों के मुद्दों को दबाते जा रहे हैं, जो जिस तरीके से अफरा तफरी पूरे साउथ इंडिया, नॉर्थ इंडिया में मची हुई है, किसानों के मुद्दे को लेके गर्माहट है।
हम्म।
आप देखेंगे नौकरियां मध्य प्रदेश में एक लाख से ज्यादा अतिथि शिक्षकों को तनख्वाह नहीं मिली है।
हम्म।
इतने बड़े-बड़े मुद्दे, उसके साथ-साथ कई ऐसे मुद्दे हैं जिसके लेके बड़ी परेशानियां हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम कमलनाथ जी को लेकर अगर कुछ भी हुआ था तो स्पष्ट हो जाता, लेकिन हम परसों से लेके आज शाम तक इत-, इस गंभीरता के साथ, जिस गंभीरता के साथ पत्रकारिता को करना चाहिए था वो गंभीरता कहीं दिखी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आज शाम को जब स्पष्टता हुई कि कमलनाथ जी ने एक शब्द भी कहीं कुछ नहीं बोला, उन्होंने ये बात भी बोली कि हम कहीं नहीं जा रहे हैं, सारी बात सामने है, तेरह ही में जा रहे हैं, आपको चलना है तो चले।
हम्म।
तो आप लेकिन फिर भी मीडिया नहीं मान रही थी और लगातार इस बात को आगे बढ़ाती जा रही थी। तो मेरे को लगता है कहीं ना कहीं गंभीरता लाने की बहुत जरूरत है, मुद्दों की बात करना बहुत जरूरत है।
हम्म।
किसानों के मुद्दे हों, कर्मचारियों के मुद्दे हों, महंगाई के मुद्दे हों, बेरोजगारी के मुद्दे हों,
कुल मिलाकर आप ये कह रहे हैं कि ये मुद्दा ही नहीं है, कमलनाथ मुद्दा नहीं है। आप ये कह रहे हैं कि कमलनाथ इस वक्त मुद्दा ही नहीं है, अभिनव जी यही कह रहे हैं। डॉक्टर हितेश वाजपेयी साहब क्या कहेंगे उनकी इस बात?
साफ-साफ बोला।
ये मैं तो बहुत मैं तो बहुत साधारण सी बात कहना चाहूंगा कि पत्रकार तो जो दिखता है उसको वो दिखाता है। जो मतलब एक हम कह सकते हैं फिल्में हैं, पत्रकारिता है, ये सब हमारी समीक्षा के स्थान हैं। तो जो समाज में घटित होता है वो उसको वैसा रख देते हैं, आपको आपका पक्ष लगता है आप रख दो।
हम्म हम्म
पर आप कहोगे कि नहीं नेता निर्दोष होते हैं और सारा दोष मीडिया का है, तो आपके दर्शक भी मुस्कुरा देंगे कि नेता इतने निर्दोष भी नहीं होते हैं कि चुपचाप अपनी डीपियां बदल दें, उनके मूवमेंट दिखाई दें।
हम्म हम्म हम्म
फिर यही सज्जन वर्मा जी दो दिन पहले कहते हैं कि जहाँ कमलनाथ जाएंगे हम वहीं जाएंगे।
हम्म
उन्होंने तो नहीं कहा था कि कमलनाथ कहीं नहीं जा रहे।
हम्म। ये मीडिया ने भी नहीं कहा, ये ये मीडिया ने नहीं कहा, उन्होंने अपने हाथ से लिखा है, ट्विटर पे उन्होंने लिखा है, मीडिया ने नहीं कहा ये।
एग्जैक्टली उन्होंने खुद ही कहा। एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ, फिर दीपक सक्सेना जी भी हैं, वो भी बहन, वो भी कांग्रेसमैन हैं।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है देखिए आंख बंद कर लेने से अंधेरा नहीं होता। मैं ये मानता हूं कि कांग्रेस अपनी बहुत जर्जर और चुनौतीपूर्ण राजनीतिक अवस्था से गुजर रही है।
हम्म हम्म
मैं ये भी मानता हूं कि पुराने नेताओं को सम्मान नहीं मिल रहा है, जिसके कारण ये सब बातें निकल कर आ रही है। अगेन मैंने भी माना और यही सज्जन सिंह जी ने भी यही बात कही थी।
हम्म लेकिन आप कोई, आप लोग भी तो कोई कोर कसर छोड़ नहीं रहे हैं। कल से फिर से मेगा अभियान, Madhya Pradesh में क्या हालत कर, कर दे रही है, कर दे रहे हैं आप कांग्रेस की?
देखिए पुनीत जी, हमारा तो उनतीस का लक्ष्य है, तो हम तो भाई उसकी तरफ आगे बढ़ेंगे।
हम्म
हमारा हाउस ऑर्डर में है, हमारे कार्यालय खुल गए हैं, अब हम लोगों की सूचियां आने लग जाएंगी।
हम्म हम्म
तो हम तो भाई तीन सौ सत्तर के अपने टारगेट को लेकर बढ़ रहे हैं ना आगे, उसमें कोई हमारा दोष है क्या?
हम्म हम्म
वहां पर सब ध्वस्त है। आप सोचिए, मैं जयराम रमेश जी को सुन रहा था, एग्जैक्टली है ना भाई, उसका रीजन ये है कि वो सोचना ही नहीं चाहते हैं।
आइडियोलॉजी भी ध्वस्त है, आइडियोलॉजी भी ध्वस्त है, सब ध्वस्त है।
वो इसके मतलब एक पलायन सोचते हैं, वो पुनीत जी में दोष ढूंढते हैं, मीडिया में, पूरे देश में मीडिया सब, सब गलत है क्या?
हम्म हम्म
ऐसा थोड़ा ना होता है भाई। आपका हाउस आपको ही ऑर्डर में लाना होगा।
हम्म
और आज कमलनाथ जी कांग्रेस में ही है, कहीं नहीं गए, इसमें कोई दो मत नहीं है बरोलिया साहब।
हम्म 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 हम्म
और मुझे ऐसा लगता है कि उसको सीरियसली और गंभीरता से सोचकर उस पर विचार करके चलना चाहिए। अब जयराम रमेश जी ने कैसा लूज कमेंट कर दिया कि मेरे को तो काशी विश्वनाथ पे करना है, मेरे को कमलनाथ से कोई मतलब नहीं है।
हम्म
तो देखो ये, ये हर्ट करते हैं।
हम्म हम्म
और बरोलिया जी आपके बारे में भी कोई ऐसा बोलेगा तो आपको एक मिनट लगेगा ना कि आप इतनी कांग्रेस को डिफेंड करते हैं, रोज आठ बजे आके आप सारे सवालों के जवाब देते हैं, मेहनत करते हैं, और फिर उसके बाद कोई भी आपका साथी यदि कोई भी लूज ऐसा बोल जाए तो खराब लगता है। तो मुझे लगता है ये समय कांग्रेस को जो है आत्मचिंतन का समय है और कांग्रेस का हाउस बहुत बहुत।
मैं आऊंगा परोलिया जी, आपके पास भी आऊंगा और वाजपेयी साहब, अब हमारे जो बाकी मेहमान हैं उनसे भी ओपनिंग कमेंट तो ले लिया जाए। राकेश गोयल जी रा, राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राकेश जी, कैसे देख रहे हैं ये पूरा जो घटनाक्रम चल रहा है या एक चैप्टर खुल गया है कमलनाथ का, आ, कैसे इसे देख रहे हैं, क्या चल रहा है ये, और क्या केवल ये मीडिया के बारे में जो कांग्रेस कह रही है कि ये तो मीडिया की उगाई फसल है या मीडिया की उपज है, ऐसा कुछ नजर आ रहा है क्या?
देखिए पुनीत जी, ये तो बिल्कुल स्पष्ट रूप से है कि सिर्फ ये मीडिया की उपज नहीं है, कहीं ना कहीं आग लगती है, चिंगारी होती है तो धुआं तभी निकलता है। तो सिर्फ मीडिया के ऊपर इसका दोष मढ़ देना ये बिल्कुल गलत है।
हम्म हम्म
कमलनाथ जी के मन में जाहिर सी बात है कुछ चीजें चल रही हैं, उनको कुछ तकलीफ दुख हुआ होगा, कुछ उनसे कम्युनिकेशन गैप कांग्रेस के सीनियर लीडरशिप का जो उनका फेलियर लगातार कांग्रेस का रहा है। कांग्रेस के जो बड़े सीनियर लीडर है वो जैसे भारत जोड़ो यात्रा पे निकल गए हैं, तो मुझे लग रहा है कांग्रेस में उससे ज्यादा बड़ी यात्रा एक चल रही है, कांग्रेस छोड़ो यात्रा।
हम्म
तो कांग्रेस छोड़ो यात्रा के अंदर बड़े बड़े जो कांग्रेस के दिग्गज हैं, जो नेता हैं, पुराने जो एमपी थे, पुराने जो सीएम थे, पुराने जो कद्दावर नेता रहे हैं, वो सब कांग्रेस छोड़ के जा रहे हैं, बीजेपी की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास नजर आ रहा है, उनको दिख रहा है स्पष्ट रूप से कि 2024 में मोदी जी स्पष्ट बहुमत लेके आने वाले हैं और लंबे समय तक भाजपा का शासन इस देश पे रहेगा।
हम्म हम्म हम्म
एक, एक स्पष्ट और एक भ्रष्टाचार मुक्त सरकार जो तुष्टिकरण को बढ़ावा नहीं देगी, जो लोगों के, गरीबों के लिए, किसानों के लिए, छात्रों के लिए, महिलाओं के लिए काम करेगी, आदिवासियों के लिए काम करेगी, उससे लोगों का विश्वास कनेक्ट हो रहा है और इसी वजह से बड़े-बड़े सीनियर लीडर छोड़ रहे हैं, बिना आग के धुआं नहीं निकलता।
हम्म ठीक है, ठीक, हाँ,
तो इस बात में कोई सच्चाई नहीं है कि।
बिना आग के धुआं नहीं निकलता, लेकिन ये धुआं है, आग है या फिर केवल हवा में तैरती हुई बातें हैं? शर्मन नगीले साहब, आप तो पत्रकार खुद हैं और पत्रकारों पर ही यहाँ <laughs> सवाल उठाए जा रहे हैं कि पत्रकारों ने ऐसे ही एवं ही जिसको जिस, जिसे हम कहते हैं कि एवं ही बात कर रहे हैं साहब आप। शर्मन सर।
देखिए पुनीत जी, ये जो देखिए पुनीत जी, जो माननीय कमलनाथ जी के माध्यम से माननीय सज्जन सिंह वर्मा जी ने जो पत्रकारों से जुड़ी हुई बात कही है, या जीतू पटवारी जी ने कहा है कि ये पूरा षड्यंत्र है उनकी आस्था पर चोट पहुंचाने का और छवि खराब करने का, तो मेरा यहाँ ये कहना, मेरा अनुभव ये कहता है कि कमलनाथ जी मीडिया फ्रेंडली कभी नहीं रहे।
हम्म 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 हम्म
मीडिया के प्रति उनका सोच जो है ना, मैं एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ कि इंदौर में किसी कार्यक्रम में कुछ कैमरामैन और फोटो जर्नलिस्ट उनका फोटो ले रहे थे, तो कमलनाथ जी ने कहा यहाँ से हट जाइए, वो लोग नहीं हटे तो उनके अपने गनमैन के माध्यम से उनको हटवाया।
हम्म हम्म
तो फिर कुछ पत्रकारों ने कहा कि आप माफ़ी मांगिए, तो उन्होंने माफ़ी नहीं मांगी।
हम्म हम्म
मेरा ये कहना कि कमलनाथ जी जो है ना, किसी भी मामले में मीडिया फ्रेंडली नहीं है, तो वो इसीलिए खुलकर बाहर अपनी बात रखने के लिए नहीं आ रहे कि ये सवाल मीडिया का था तो उत्तर भी मीडिया ही दे।
हम्म
तो ये मैंने कमलनाथ जी के जो मीडिया के प्रति जो उनकी सद्भावना है, जो उनका वो रहता है, वो मैंने आपको जिक्र कर दिया। ऐसे कई मर्तबा भोपाल में भी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ऐसे कई सारे वाक्य होते हुए देखे गए हैं। एक तो ये, दूसरा मेरा ये व्यक्तिगत मानना ये है कि देखिए कमलनाथ जी का मैं थोड़ा सा यदि आप समय देंगे तो बताऊं कि वो एक बार किसी एक विषय में ऐसे उलझ गए थे तो उन्होंने अपने छिंदवाड़ा सीट से उनको इस्तीफा देना पड़ा, उन्होंने अपनी पत्नी को चुनाव लड़वाया, वो जीत गई।
हम्म हम्म
इसके बाद फिर उनसे इस्तीफा दिलवाया, फिर से वो चुनाव जीते। मेरा कहने का मतलब है कि कमलनाथ जी का 40-45 साल का जो इतिहास है वो बिना पद के नहीं रह सकते।
हम्म हम्म
विधायक यहाँ हैं, अब इसमें बहुत ज़्यादा कोई महत्व है नहीं।
हम्म हम्म।
कहने की बात अलग रहती है कि मेरे को पद नहीं चाहिए, लेकिन बिना पद के नहीं रह सकते।
अगर आप ही की बातों बात को मैं आगे बढ़ाऊं, आप कह रहे हैं कि बिना पद के नहीं रह सकते, और यही कुछ हाल तो ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ भी था कि जैसे ही वो हारे उसके बाद मन भी बदल गया और उसके बाद जो कुछ हुआ हम सबने देखा है।
एक।
अभिनव बरलिया साहब, क्या पहले सिंधिया जो चैप्टर था वो जिस तरीके से पूरा घटनाक्रम हुआ, अभी जो घटनाक्रम नजर आ रहा है, हाँ ना, दिग्विजय सिंह ने कहा कि बात बातचीत हो चुकी है मेरी और ऐसा कुछ भी नहीं है। दिग्विजय सिंह ने तो पहले भी कहा था, ऐसे ही कुछ नजर आ रहा है क्या?
देखिए, मुझे तो ऐसा कहीं कुछ भी नजर नहीं आ रहा है, ना कांग्रेस पार्टी को आ रहा है। हमारे जीतू पटवारी जी का भी बयान स्पष्ट रूप से आपने सुन लिया होगा और सज्जन सिंह वर्मा जी को सुन लिया होगा। तो मेरे को लगता है कि हमें इसको विराम दे देना चाहिए। आगे आपको अगर लगता है इस मुद्दे को बढ़ाना है तो मुझे नहीं लगता इसमें कुछ है। हमें इस समय जो है मुद्दे जो हैं मुद्दों पर बात करनी चाहिए।
हम्म।
भारत जोड़ो यात्रा को लेकर भी कमलनाथ जी।
पटवारी साहब का क्या कुछ कहना है वो सुनवा देते हैं, पटवारी साहब का क्या कुछ कहना है वो सुनवा देते हैं पहले।
भारतीय जनता पार्टी किस तरीके का मीडिया का दुरुपयोग करके किसी भी व्यक्ति की आस्था को, भारतीय जनता पार्टी किस तरीके का मीडिया का दुरुपयोग करके किसी भी व्यक्ति की आस्था को पर सवाल खड़े करती है, एक बार फिर जाहिर हुआ। अभी कमलनाथ जी से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा ये मीडिया में जो भी जिस भी तरह की बातें आ रही है ये सब एक तरह का षड्यंत्र है, कॉन्स्पिरेंसी है। मैं कांग्रेसी था, हूँ और रहूँगा।
पर
और जो गांधी परिवार से उनके रिश्ते हैं वो कौन किसी के कहने पे या किसी के बताने पे टूटते नहीं हैं। वो हमेशा कांग्रेस की विचारधारा के साथ जिए हैं और कांग्रेस की विचारधारा के साथ अंतिम समय तक रहेंगे। ये, ये, ये भावना उनने व्यक्त की है।
पर कमलनाथ जी स्वयं क्यों नहीं इस बात को रख रहे हैं?
सही समय पे वो भी आएंगे, पर मैंने जो बात कही है उन्हीं के बिहाफ पे कही।
जब कल दिल्ली में भी बहुत सी बातें हुई हैं, पर कमलनाथ जी ने किसी तरीके का ऐसा कोई जवाब नहीं दिया कि जिससे ये विदित हो सके।
फिर, फिर से, फिर से मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूँ, मीडिया की बातें थी, मीडिया के सवाल थे, मीडिया के जवाब थे।
कमलनाथ जी ने कोई जवाब नहीं दिया। दिल्ली में मौजूद हैं, दिल्ली में तो पूरी मीडिया भी मौजूद है, सामने क्यों नहीं आ रहे? सज्जन सिंह वर्मा कहते हैं, जीतू पटवारी क्यों कहना पड़ता है, क्यों ये बताना पड़ता है कि क्या स्थिति हुई जो कांग्रेस में गए उन नेताओं की, क्यों ये बार बार ये बताना पड़ता अभिनव जी कि तीसरे बेटे इंदिरा गांधी के कमलनाथ कहलाते हैं, ये बार बार दुहाई की जरूरत क्यों आन पड़ी है?
हम हम भ्रम को खत्म करें सबसे पहले पुनीत जी। ये जो भ्रम फैला हुआ है, जो भ्रम फैलाया जा रहा है किसानों के आंदोलन को दबाने के लिए, कर्मचारियों की तनख्वाह चार महीने से अतिथि शिक्षकों की नहीं मिली है। आप देखिए स्थिति क्या है आज, महंगाई, बेरोजगारी जो चरम पर है, लोग आंदोलन, इंडिया गठबंधन आप देख लीजिए किस तरीके से दबाया जा रहा है, ईडी सीबीआई का इस्तेमाल किया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, नोटिस भेजे जा रहे हैं।
हम्म
तो ये सारी बातें जो हो रही हैं, इनको दबाने के लिए आप भ्रम फैलाने की बातें नहीं होनी चाहिए। वही बात जीतू पटवारी जी ने बोली है कि मीडिया खुद ही सवाल बना रहा है, खुद ही उसका जवाब दे रहा है और खुद ही उसमें उलझ रहा है।
हम्म लेकिन कमलनाथ जी जवाब नहीं दे रहे हैं।
तो इस इस कमलनाथ जी ने भी तो आज बोला है कि मैं तेरहवीं में जा रहा हूं, आप लोग को चलना हो तो चलें, पत्रकारों को बोला उनने।
हम्म हम्म लेकिन लेकिन bjp में नहीं जा रहा हूं ये नहीं बोलेंगे वो।
अब आप खुद सोचिए, जब सामने वो कह रहे मैंने ऐसी कोई बात ही नहीं करी है, आप बाइट ले रहे थे आपके पत्रकार लोग, तो उनने बोला ना ये वाली बात, वो क्यों नहीं कर रहे हैं बात, कर तो रहे हैं।
आप आप ये बताइए, अरे ठीक है, आप ही के नेता, सुन तो लीजिए सर अभिनव जी, आप ही के नेता सज्जन सिंह वर्मा अगर ट्विटर पे लिखते हैं कि वो जहां जाएंगे मैं पीछे पीछे चला जाऊंगा, चालीस साल का साथ है, ये क्या क्यों क्यों लिख रहे हैं, ये क्यों लिख रहे हैं?
अरे सर, तो सर वही बता रहा हूं, अगर वो जय सिया राम लिख रहे हैं तो कोई गुनाह तो कर नहीं रहे हैं सर।
नहीं नहीं, जय सिया राम की बात नहीं है अभिनव जी, अभिनव जी जय सिया राम की बात ही नहीं है।
अगर मैं जय सिया राम लिख रहा हूं तो कोई आप लिखो तो कोई गुनाह तो है नहीं। अब इस पे भी राजनीति आप करना चाह रहे हैं कि भैया इनने किसी कांग्रेसी ने अगर किसी भी,
मेरा तो सवाल सीधा है, मेरा सवाल सीधा है कि वो जहां जाएंगे मैं उनके पीछे जाऊंगा, ये क्यों कहा सज्जन सिंह वर्मा ने, क्यों लिखा?
अरे कह दिया, अरे साहब उनने कह दिया, अगर वो कमलनाथ जी को पसंद चालीस साल से उनके साथ राजनीति कर रहे हैं, अगर उनने कुछ बोल दिया तो हम उस पर ही बहस करने लगे, उसको राष्ट्रीय मुद्दा बना लें कि इतना बड़ा मुद्दा है साहब, किसानों की पिटाई होने दो, रोजगार नहीं मिलने दो।
चलिए ठीक है, आपको लग रहा है, आपको लग रहा है कि कमलनाथ एक मुद्दा है ही नहीं, आपकी तरफ से यह कहा जा रहा है कि कमलनाथ मुद्दा ही नहीं है वाजपेयी साहब,
मैंने ये भी नहीं कहा है आपसे, अब आप आपके शब्द मेरे मुंह में कैसे भर रहे हैं, ये बोला ही नहीं है।
तो फिर क्या है ये? फिर समझाइए, फिर समझाइए।
मैं तो आपसे कहना चाह रहा हूं, कमलनाथ जी, कमलनाथ जी खुद कह रहे हैं सारी चीजें, सज्जन वर्मा जी कह रहे हैं, जीतू पटवारी जी कह रहे हैं, आप इस मुद्दे पे डिबेट क्यों कर रहे हैं, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा।
देखिए, मैं फिर दो तीन बातें और तथ्यों के रूप में रखूंगा कि बरोलिया जी, बरोलिया जी, बरोलिया जी, दीपक सक्सेना जी तो आपके ही व्यक्ति हैं, आपके ही पूर्व मंत्री हैं, पूरी बाइट इन्होंने पुनीत जी नहीं चलाई। देखिए, मीडिया से लड़ने से कुछ हासिल नहीं होगा।
नहीं चलवाई सर, मैंने पहले चलवाई थी। <laughs>
हाँ, एग्जैक्टली। तो मुझे लगता है, देखो बरोलिया जी, फिर मैं आपसे निवेदन करूं, आप इनडिफेंसिबल को डिफेंस करेंगे तो बहुत खड़ा नहीं हो पाएगा। उसकी बजाय ठीक है, आप अपना बात रखिए, कहीं नहीं जा रहे, क्योंकि कमलनाथ जी खुद ही नहीं मना कर रहे हैं, उनके सामने तो सब जा रहे हैं ना पत्रकार, ऐसे थोड़ा ना उनसे बिना बात किए कोई बात रखी जा रही है।
राजेश जी आप तो बहुत सीनियर हो सर, मैं आपका बहुत आदर करता हूं, लेकिन हाँ आप सोचिए, मैं इतनी बात कहना चाह रहा हूं, पत्रकारिता चौथा स्तंभ होता है।
और नहीं नहीं, दीपक सक्सेना जी हमारे। दोनों से सीनियर हैं। अरे भाई मत लड़िए पत्रकारों से, मेरा सुझाव है बिना माने।
मेरी मेरी शुरुआत ही इससे हुई थी और हमें बहुत गंभीरता के साथ मुद्दों का चयन करना चाहिए।
आप एक फोन, एक फोन दीपक सक्सेना जी को लगाइए कि वो क्यों नहीं किसानों के बारे में बोलते हो, क्यों बोलते हैं कि मैं कमलनाथ जी का अपमान हुआ है और क्या ऐसा थोड़ी ना होता है और उनके ऊपर पूरा ठीकरा फोड़ दिया गया है।
अगर मीडिया पूछेगा आपसे, अगर पूछ ले कि आप शिवराज सिंह चौहान जी कहाँ हैं, तो हितेश जी आप भी तो बयान दोगे कि मैं शिवराज सिंह चौहान जी को चाहता हूं।
तो भाई तो, तो दीपक सक्सेना जी को मना करिए, मना करिए कि मीडिया गुमराह कर रहा है उनको, बोलिए उनको आप।
आप भी तो बोलोगे शिवराज सिंह चौहान जी के बारे में अनर्गल तो बोलोगे नहीं आप। मुझे इतना बताइए, आप अनर्गल तो बोलोगे नहीं शिवराज जी के बारे में।
देखिए आप घंटों घंटों बोलिए, आप, आप घंटों ऐसा बोलिए, लेकिन ये बातें आपके हाउस से ही आ रही हैं, आपके लोग ही अपने डिस्प्ले चेंज कर रहे हैं, आपके लोग इस पर कुछ नहीं बोलना चाहते हैं।
वही दीपक सक्सेना जी ने बोला,
खासतौर से कमलनाथ जी स्वयं दो तीन बार वो मिले हैं, वो कहते तो कहते थे मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ, इतना बोलने में क्या दिक्कत है। उन्होंने पर ये कहा नहीं, नहीं उन्होंने कहा इंतजार करिए, उन्होंने कहा इंतजार करिए।
कह तो रहे हैं सर, आज आपके सामने पत्रकारों की बाइट जो रही है, साफ बोला उन्हें मैं तेरहवीं में जा रहा हूं, चलना हो तो आप चलें।
उन्होंने उसके पहले बाइट में कहा, बरोलिया साहब हम भी सुन रहे हैं कि हम, आप इंतजार करिए, हम आपको समय आने पर बताएंगे।
अब हितेश जी, आप किसी भी बात
ये उन्होंने गुंजाइश छोड़ी ना उनके
लेकिन एक
को अगर नहीं समझ पा रहे हैं,
लिए।
लेकिन एक दिलचस्प क्या है, दिलचस्प राकेश जी को भी इसमें शामिल करना
अगर हम गंभीर नहीं है, हमें गंभीर बनना पड़ेगा। ये राजनीति हंसी
पूरा
चाहता हूं,
मजाक का खेल नहीं है।
मीडिया जो है वो गंभीर नहीं है,
राकेश जी को भी शामिल करना चाहता हूं इसमें।
राजनीति और पत्रकारिता जो
राकेश गोयल साहब, दिलचस्प
पूरा मीडिया
है
बात यह है
गंभीर नहीं है।
वो गंभीरता गंभीरता के साथ की जाती है।
कि बीजेपी और कांग्रेस की के जो प्रवक्ता हैं, दोनों के बीच में जो बहस या अपनी बात रखने की बात हो रही है, दोनों को भीतर ही भीतर मालूम है कि खेल क्या है अंदर ही अंदर।
देखिए पुनीत जी, खेल तो स्पष्ट रूप से नजर आ रहा है और जैसे अभी अभिनव जी ने इंडिया गठबंधन की बात की, तो मैं तो ये मानता हूँ इंडिया गठबंधन की बात करना ही बेमानी है, क्योंकि जम्मू कश्मीर के अंदर इनको नकार दिया गया कि वहां सिंगल इलेक्शन लड़ेंगे, पंजाब में इनको आम आदमी पार्टी ने भाव नहीं दिया, वहां ममता बनर्जी अपनी नकली अपना राग लेके बैठे हैं।
मजाक कौन है उसमें?
तो इंडिया गठबंधन की तो बात करना ही अभिनव जी बेमानी है, कोई उसका कोई वजूद नहीं बचेगा, इलेक्शन से पहले पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा। आप इस सच्चाई से भाग नहीं सकते।
आपके आंतरिक सर्वे में 80 सीटें कम आ रही हैं, 220 पे रुक रही है आपकी गाड़ी, ये बता दे रहा हूं आपको मैं।
बीजेपी की
आपकी गाड़ी तो
ये बीजेपी से घबराई हुई है,
बीजेपी का बीजे, बीजेपी की
पटरी से उतर रही है।
नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह।
गाड़ी 370 पे जाएगी और पूरे एनडीए गठबंधन की गाड़ी 400 प्लस जा रही है।
अरे मैं आपको बता रहा हूं, आप लोग 220, 200 सीट, 230 से आगे नहीं जाओगे।
आप कहाँ पे है? आप आप कौन से आप आप सच्चाई का आप सच्चाई का सामना नहीं कर पाते, आप 40 सीट भी नहीं ला पाओगे पूरे देश के अंदर।
राकेश गोयल जी आपकी पार्टी, राकेश गोयल जी आपकी पार्टी 220 से आगे नहीं जाएगी।
जिस तरीके से कांग्रेस का, मेरी कोई पार्टी नहीं है, मेरी कोई पार्टी नहीं है, मेरी कोई पार्टी नहीं है, मैं आपको सिर्फ सच्चाई देश, मैं देश की सच्चाई, मैं देश की सच्चाई आपको बता रहा हूँ।
नरेंद्र मोदी जी की जो पार्टी है, सरकार है, भाजपा जो है, राकेश गोयल जी आपकी पार्टी 220 से आगे नहीं जाएगी आपकी पार्टी।
ये जो बेमानी बातें हैं और ये जो इंडिया गठबंधन
राकेश गोयल जी
चिल्लाने से क्या होगा
है, ये
आप
बरोलिया साहब?
इंडिया गठबंधन है, इंडिया गठबंधन है,
लोग बहुत बुरी तरह हारने वाले हो, ये
चलिए ठीक है, सरमन नंगेला साहब
सारे इंडिया
भी मैं आपको बता दे
को भी
इकट्ठे हो गए,
रहा हूं।
शामिल कर लेते हैं ना, सरमन नंगेला साहब से भी।
ये सारे इंडिया इकट्ठे हो गए, इंडिया गठबंधन बना दिया उन्होंने, सारे इंडिया के।
सरमन जी, आपने आपने सुना आपने सुना राजनीतिक विश्लेषक भी बोल रहे हैं, हितेश जी भी कह रहे हैं और साथ में हमारे कांग्रेस के साथी जो हैं वो भी कह रहे हैं, लेकिन आपको क्या नजर आ रहा है, ये जो सिनेरियो बन रहा है ये क्या बताने बताने के लिए इंगित कर रहा है?
चिल्लाने से क्या होगा बरोलिया साहब?
ये भी मैं आपसे समझना चाहूंगा कि कल से फिर से मेगा ज्वाइनिंग अभियान शुरू हो रहा है, शायद उसकी लिस्ट नहीं बता पाएंगे हमारे कांग्रेस के साथी अभिनव जी कि कल क्या होने वाला है। उनको आज शायद बैठे हैं लेकिन उनको नहीं मालूम हुआ कि कल क्या होने वाला है, किसकी निस्बत बदल जाएगी।
कहो बरोलिया साहब आ जाए, हमको फिर लड़ना छोड़ना पड़ेगा हमसे। <laughs>
देखिए पुनीत जी, जहाँ तक मेरी जो मेरी जो समझ कहती है कि जो दो तीन दिन से घटनाक्रम चला है मीडिया के माध्यम से और नेताओं ने जो अपने डीपी बदले या जो भी चला है, देखिए मेरा यहाँ ये मानना है कि एक हाईकमान को, कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष को, राहुल गांधी जी को एक संदेश देने की कोशिश की गई है मीडिया के माध्यम से।
सरमन जी।
और वो संदेश इसलिए क्योंकि कमलनाथ जी पर आलोक शर्मा जी के माध्यम से बयान लगा, एक उनके ऊपर आरोप लगाया गया था विधानसभा चुनाव के संदर्भ में।
हम्म।
तो बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
तो एक मीडिया के देखिए कमलनाथ जी भी मीडिया का खेल खेल रहे हैं और मीडिया अपना काम कर रहा है, और जो बाकी लोग मीडिया के ए, मतलब मीडिया को उपयोग करना चाह रहे हैं वो भी कर रहे हैं। इसमें टूल सिर्फ जो है ना मीडिया बनता हुआ दिख रहा है, लेकिन वैसा है नहीं। मीडिया के पास कहीं ना कहीं से चीज़ें आती हैं तभी मीडिया कुछ कहता है। मेरा पुनः ये कहना है कि देखिए कमलनाथ जी कभी भी इस तरह की बातों का पहले भी वो बहुत नपी तुली बात करते हैं, संतुलित बात करते हैं और बार बार मीडिया के समक्ष नहीं आते।
हम्म।
विधानसभा चुनाव के दौरान दो महीने वो मीडिया से बातचीत नहीं की थी उन्होंने। उन्होंने कह दिया था मुझे माफ करो, मुझे डिस्टर्ब मत करो, मेरे को काम करने दो।
हम्म। हम्म।
ये बात उन्होंने इंडिया गठबंधन की बैठक के लिए भी कह दी थी कि मुझे डिस्टर्ब मत करो।
हम्म।
तो मेरा ये कहना यह है कि वो मीडिया के बीच में नहीं आएंगे, लेकिन चूंकि इतना बड़ा विषय बन गया है तो कमलनाथ जी को अपने एक जो ट्विटर हैंडल है उनका, उस पर लिख देना वो, भाई ट्विटर हैंडल पर ट्वीट कर दें वो कि मैं कहीं नहीं जा रहा हूं।
हम्म। हम्म। हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
इसके अलावा उनका बेट, उनके बेटे nakul nath लिख दें या वो अपना बयान जारी कर दें।
हाँ।
छोटी सी बात बोलूंगा सर, बस नगेली जी आपको बता दूं, चार दिन पहले उन्होंने कांग्रेस की विचारधारा को लेकर एक ट्वीट किया था जिसको सभी ने शेयर किया था और उसी पर
हाँ, हाँ, ठीक है, बोलिए। हम्म।
पर ये नहीं कहा ना कि वो नहीं जा रहे कहीं, ये नहीं कहा लेकिन कि कहीं नहीं जा रहे, बल्कि बोला इंतजार करिए, मैं बताऊंगा समय आने
कोई डिबेट नहीं हुई थी। अरे अरे सर हितेश जी आप एक ही चीज के पीछे पड़ गए। अब आप, आप
ये
पर।
हितेश जी आप तो इतने वरिष्ठ हैं।
अरे कमलनाथ जी जो कहेंगे उसको सुनना पड़ेगा मेरे भाई।
हिते नहीं बरोलिया साहब, एक, एक चीज, एक चीज देखिए, सियासत में यह होता है कि अपनी अहमियत जो है कई बार वक्त पर बतानी पड़ती है कि हम क्या थे और क्या हैं। यही तो नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी अभी सरमन सर ने कहा कि बहुत ज़्यादा मीडिया फ्रेंडली तो नहीं है, लेकिन पुराने धुरंधर खिलाड़ी, खिलाड़ी भी हैं, उनको मालूम है कि कहाँ कैसे करना है सब कुछ।
देखिए ये सब भाजपा में चलता होगा, टाइगर जिंदा है या सिंधिया जी, शिवराज जी, वहां पे जो चलता है वो वहां चल रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है वो सीधी सीधी बात है, जो मीडिया की बनाई कहानी उसको हम बता रहे हैं।
हम्म।
जीतू जी पटवारी जी ने भी अपनी बात पूरी स्पष्टता से रख दी, हमारे अध्यक्ष जी ने, सज्जन वर्मा जी ने भी रख दी।
मीडिया, अरे सर फिर वही बात है, देखिए आग और धुएं की बात है। आपके यहां से, आपके यहां से पत्ते झड़ते जा रहे हैं।
अब शिवराज जी के बारे में अगर हम डिबेट करने बैठ जाएं तो हितेश, हितेश वाजपेयी जी, मैं वही बोल रहा हूं, उनके समर्थक है हितेश वाजपेयी जी, अगर मान लिया जाए।
नहीं नहीं नहीं, अब, अब बरोलिया साहब पत्ते झड़ते जा रहे हैं, कितने लोग छोड़कर चले गए लिस्ट बता पाएंगे क्या आप? कितने लोग छोड़ के चले गए है लिस्ट आपके पास?
अरे सर ये देखिए, मैं इसमें नहीं जाता हूं, कांग्रेस बहुत बड़ा समंदर है, एक बाल्टी, दो बाल्टी, दस बाल्टी, कितना भी
हम्म
अरे बाल्टी में तो आ गई है कांग्रेस।
निकाल लें आप, कांग्रेस कभी भी लोग बोलते हैं खत्म हो जाएगी, ऐसा कहीं पर भी नहीं है।
अब सर अब तो
हम्म
लगातार कांग्रेस हमेशा रिवाइव होती है, हमेशा आगे बढ़ती है,
बाल्टी में आ गई है कांग्रेस,
हम्म।
क्योंकि कांग्रेस को कांग्रेस को जनता
अब बाल्टी में आ गई है कांग्रेस।
तो आज आप
जनता के साथ, जनता है कांग्रेस के साथ।
बरोलिया जी बेटा बताइए कितने
बरोलिया साहब
भारत जोड़ो
विधायक हैं आपके,
बरोलिया साहब देखिए देखिए
लगातार सफल हो रही है।
कौन सी जनता है आपके
देखिए, आपने कहा कि ये मीडिया की उपज है, लेकिन मुझे ये बताइए कि आज आप बार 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 सफाई कांग्रेस भी आकर दे रही है ना इस मामले को लेकर।
कितने विधायक हैं आप?
पहले के जो नेता हैं उनके लिए तो नहीं दिया आपने, उस, उनके लिए तो कुछ नहीं कहा था आपने, लेकिन वो गिरते जा रहे हैं विकेट, तो विकेट लगातार गिरते जा रहे हैं ना साथ साथ साथ, उसका क्या?
अरे तो मैं तो देना भी नहीं चाहता, इस मुद्दों पे बात भी नहीं करना चाहता हूं। मैं तो पहले दिन से आपको कह रहा हूं, जब से आप ये मुद्दा उठा रहे हैं। देखिए, वो तो डर जो जो तानाशाह सरकार, जो तानाशाह सरकार है इस देश में जो चल रही है, वो तो डर दिखा रही है। अब जो डर रहा है वो उसके विकेट गिर रहे हैं, जो
ये कैसे
अच्छा
नहीं डर
तानाशाह सरकार है
तो जो डर रहा है, अच्छा तो डर रहा है, डर रहा है में,
रहा है वो जेल जा रहा है। सोरेन जी, सोरेन जी जेल जा रहे हैं, लालू यादव जी
भाई?
डर रहा है में कुछ।
चुनी हुई सरकार को आप, चुनी हुई सरकार को आप उल्टा सीधा बोल रहे हो बरोलिया साहब।
को परेशान किया जा रहा है।
हम बोले कर्नाटक में तानाशाह सरकार है, आपकी नहीं है मतलब तानाशाह है, ऐसा होता है क्या भाई?
अरे मैं काय को बोल रहा हूं? अरे मैं देश की मोदी सरकार को बोल रहा हूं, तानाशाह सरकार। जो तानाशाही ईडी सीबीआई का इस्तेमाल हो रहा है वो तो
तो यही कह रहा हूं, उसको जनता चुनती
अच्छा एक
पूरा
है, वो
सवाल, एक
देश देख रहा है,
लोकतांत्रिक सरकार होती है।
सवाल, अब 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 समय समय खत्म, सब, समय समाप्त हो रहा है, समय समाप्त हो रहा है, और बिल्कुल ईमानदारी से बरोलिया साहब एक सवाल का जवाब मुझे दे दीजिए, मेरे पास समय बिल्कुल भी नहीं है, फिर
आज आपके चैनल पे भी सब लोग देख रहे हैं।
ईमानदारी और
जी
भी मुझे
कांग्रेस।
बिल्कुल,
कमांड दिया जा रहा है, लेकिन मुझे यह बताइए कि कल से बीजेपी का मेगा ज्वाइनिंग अभियान जो शुरू हो रहा है, मध्य प्रदेश कांग्रेस के पास लिस्ट है क्या कि कौन जा सकता है, कितने खाली हो रहे हैं?
बरोलिया साहब का पहला फोन आना है, इनका पहला फोन आना है।
मुझे कोई जानकारी नहीं है, आपको भी कोई जानकारी नहीं है। मेगा ज्वाइनिंग आप खुद बोल रहे हैं, अभी आपके सामने सारी बातें आई, आप खुद बोल रहे हैं कि हमें तो पता ही नहीं है कि कौन कहां जा रहा है।
हम्म हम्म
आप खुद पट्टी चला रहे हैं, वही विधायक लोग बोल रहे हैं कि हम, दोगने जी का भी बयान आया अभी कि हम कहीं नहीं जा रहे हैं।
हम्म हम्म।
कई कई विधायकों के जिनके आपने पट्टियां चलाई हैं वो लोग जा ही नहीं रहे।
चलिए 24 घंटे का इंतजार कर लेते हैं, कर लेते हैं 24 घंटे का इंतजार, क्योंकि 24 घंटे में और उसके बाद बहुत कुछ साफ हो जाने वाला है।
ठीक है।
फिर कभी बैठेंगे, फिर बात करेंगे इसी मुद्दे पर, कौन कहां गया, किसको कहां खबर थी और किसका मन रातों रात बदल गया।
ठीक।
बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए। तो इसी के साथ आज की इस डिबेट में फिलहाल के लिए बस इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।